प्यारे छात्र छात्राओं, MODERN STUDY CENTRE के हिंदी प्रभाग में आप लोगों का स्वागत है। अभी हम लोग बात करेंगे पत्र लेखन और संक्षेपण। यह भी बड़ा महत्वपूर्ण भाग है, परीक्षा के लिए बड़ा महत्वपूर्ण भाग है। इस सब में पढ़ने के लिए बहुत कुछ नहीं है, समझने के लिए है और अभ्यास के लिए है। आप जितना बढ़िया अभ्यास आप करेंगे, आप उतना बढ़िया से यह पत्र लेखन का काम कर लेंगे और संक्षेपण का भी काम कर लेंगे। तो इस व्याख्यान में आप लोगों को पत्र लेखन और संक्षेपण के विषय में बताया जा रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, शुरू करते हैं पत्र लेखन से। यह पत्र लेखन आपको पाँच नंबर का रहेगा परीक्षा में। पत्र आपको दो ढंग का दिया जाएगा, एक आवेदन पत्र रहेगा और एक व्यक्तिगत पत्र रहेगा। दोनों से आपको प्रश्न पूछा जाएगा, लेकिन उत्तर लिखना है किसी एक से। आप या तो आवेदन पत्र लिखें या व्यक्तिगत पत्र लिखें। व्यक्तिगत पत्र कहने का तात्पर्य हुआ कि पिता के पास, भाई के पास, बहन के पास, माँ के पास, जिस दोस्त के पास, जिसके पास आपको दिया जाएगा वो पत्र आपके मन पर निर्भर करता है। मेरा प्रयास इसमें अधिकतर रहा है आवेदन पत्र। आवेदन पत्र इसलिए कि इससे आपको दोहरा फायदा होगा। परीक्षा में तो आप बढ़िया नंबर लाएँगे ही। पत्र लिखने की यानी आवेदन पत्र लिखने की आवश्यकता आपको जीवन में अन्य जगहों पर भी लिखने जब आ जाएगा तो उसका प्रयोग आप दूसरी जगहों पर भी कर लेंगे, बढ़िया से कर लेंगे। तो इस तरह आपको परीक्षा के बहाने आवेदन पत्र पर अधिक जोर दिया जा रहा, सिखाया जा रहा है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए, पहला आवेदन पत्र प्राप्त, प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए प्रधानाचार्य को एक आवेदन पत्र लिखें। इसी तरह का आपको कुछ न कुछ आवेदन पत्र में दिया जाएगा कि प्रधानाचार्य के पास लिखिए, कलेक्टर के पास लिखिए, मंत्री के पास लिखिए, मुखिया के पास, सरपंच के पास, या जिसके भी पास आपको लिखने के लिए कहा जाएगा। आप लिखेंगे सेवा में, और जिसको भी लिखने के लिए कहा गया, जैसे यहाँ पर आपको प्रधानाचार्य को लिखने के लिए कहा गया है तो सेवा में प्रधानाचार्य। यहीं पर यदि आपको समाहर्ता के पास लिखने के लिए कहा जाता तो आप समाहर्ता लिखते हैं। आपको कोई मंत्री के पास लिखने के लिए कहा जाता तो आप मंत्री का पद देते। तो इस तरह जिसके पास आपको आवेदन पत्र लिखना है, सेवा में उस पद को लिखना है और तब उसका लोकेशन देना है कि वह कहाँ पर है, किस विभाग में है, इसका परिचय देने की ज़रूरत है, पता देने की ज़रूरत है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय। अब इसके बाद वह प्रधानाचार्य किस स्कूल के हैं, तो जिला स्कूल, आपको समस्तीपुर हो, दरभंगा हो, मुजफ्फरपुर हो, कहीं भी हो, उसका नाम देना है और तब उस जगह का नाम देना है। मान लेते हैं कि प्रधानाचार्य है तो प्रधानाचार्य कॉलेज के भी हो सकते हैं, तो समस्तीपुर कॉलेज समस्तीपुर आप लिख सकते हैं। आप दूसरे कॉलेज का भी नाम दे सकते हैं। प्रधानाचार्य स्कूल में भी हो सकते हैं, तो आप उच्चतर माध्यमिक विद्यालय, किसी उच्चतर माध्यमिक विद्यालय की चर्चा आप यहाँ पर कर देंगे और यहाँ पर पूर्ण विराम देंगे। इसके बाद आप विषय लिखेंगे, निश्चित रूप से विषय लिखेंगे। विषय में आप लिखेंगे जो भी टॉपिक पर आपको देना है, जैसे सड़क की मरम्मत कराना है तो सड़क मरम्मत, यदि आपको आय प्रमाण पत्र बनाना है तो आय प्रमाण पत्र, यदि आपको महाविद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र लेना है तो महाविद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र, जो भी आपको काम है वह आप यहाँ पर लिख देंगे और पूर्ण विराम दे देंगे। इसके बाद आप महाशय कहेंगे और तब फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह बड़ी भाग है। ध्यान रहे कि आवेदन पत्र का तीन खंड होता है, एक शीर्ष खंड होता है, एक मध्य भाग होता है और एक अंतिम समापन वाला होता है। हेडिंग, बॉडी और एंडिंग, ये तीन पार्ट आपका एप्लीकेशन का है। तो हेडिंग को आपने यहाँ तक रखा। अब ये भाग आपका बॉडी होगा, इसमें आप भाषा के माध्यम से अपनी बात रखेंगे। जैसे निवेदन यह है कि स्नातक में नामांकन के लिए अन्य प्रमाण पत्रों के साथ महाविद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। मैंने वर्ष बीस सौ तेईस में अंतर स्नातक की परीक्षा पास कर लिए है। अतः प्रार्थना है कि मुझे उक्त प्रमाण पत्र प्रदान किया जाए, इसके लिए मैं सदा आभारी रहूँगा। आपका आज्ञाकारी। ध्यान रहे कि जब आप प्रधानाचार्य को लिखते हैं, प्रधानाध्यापक को लिखते हैं, तो वहाँ पर आप एक छात्र के रूप में अपने आप को आज्ञाकारी छात्र बताइए। आपका आज्ञाकारी लिखना बढ़िया है, लेकिन कलेक्टर को, एसपी को, शिक्षा मंत्री को, मुखिया को, सरपंच को, नगरपालिका अध्यक्ष को या किसी और को, वहाँ पर आज्ञाकारी लिखने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर आप लिखिएगा आपका विश्वासी, ये लिखिएगा। तो इस तरह आपने यहाँ पर दे दिया और फिर आप अपना लोकेशन दे देंगे कि जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, दिनांक दे दिए, छात्र दे दिए, क्रमांक, वर्ग, सत्र, ये सब आप अपना पता दे रहे हैं। क्योंकि जब तक आप अपना पता नहीं देंगे तब तक उस अधिकारी को आपके विषय में जानकारी मिलेगी कैसे। तो इस तरह आपने आवेदन पत्र को देखा। अब दूसरा देख लीजिए, कुछ गत कुछ दिनों से आपके क्षेत्र में अपराध बढ़ने लगे हैं, उसकी रोकथाम के लिए पुलिस अधीक्षक को पत्र लिखिए। आपको अभी बताया गया है। अब यहाँ पर देख लीजिए, सेवा में श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय, कॉमा, अब वह पुलिस अधीक्षक कहाँ का है, उस जगह जिला का, उस जगह का नाम देना है। जैसे दिल्ली में रोहिणी जगह है तो वहाँ पर आपने दे दिया और यहाँ पर आपको पूर्ण विराम देना है। विषय में आप देख लीजिए, आप अपने विषय को खोल रहे हैं, अपराधों की रोकथाम हेतु पूर्ण विराम दे दिया। फिर आप मान्यवर दे रहे हैं, महाशय दीजिए, मान्यवर दीजिए, महोदय दीजिए, आप जो भी दीजिए। और तब आप इसका बडी देख रहे हैं कि आप प्रॉब्लम को रख रहे हैं, समस्या को रख रहे हैं और उस समस्या को रख कर उसके निदान के लिए निवेदन कर रहे हैं। तो ये आपको यहाँ पर देख रहे हैं। और अंत में फिर आप यहाँ पर अपना नाम पता देंगे। डेट निश्चित रूप से दिया करेंगे। किसी भी आवेदन पत्र में बिना डेट का कोई महत्व नहीं होता, डेट निश्चित रूप से पढ़ना चाहिए और यहाँ पर आपका पता होना चाहिए। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हमने भवदीय लिख दिया। कुछ लड़के क्या करते हैं, आपका भवदीय लिख देते हैं जो गलत है। या तो आपका लिखिए या भवदीय लिखिए, आपका के साथ भवदीय का प्रयोग नहीं किया जाता है।
तो इस तरह आपने देख लिया। तीसरा देख लीजिए, निर्धन छात्र कोष से सहायता हेतु प्राचार्य के पास आवेदन पत्र लिखें। तो आप यहाँ पर देखिए उसी तरह सेवा में प्राचार्य महोदय, आपको लिखने का मन करता है श्रीमान प्राचार्य महोदय, यह भी ठीक है, प्रधानाचार्य महोदय, यह भी ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए किसी न किसी कॉलेज के होंगे, क ख कॉलेज आपको दिया और उसका लोकेशन कुछ ना कुछ होगा, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, कहीं भी हो सकता है। और यहाँ पर आप पूर्ण विराम देंगे। फिर विषय में आप देखेंगे निर्धन छात्र कोष से सहायता हेतु आवेदन, फिर यहाँ पूर्ण विराम देंगे और तब महाशय, और तब फिर इसका बड़ी भाग लिख देंगे, जो आपको प्रॉब्लम है वो आप लिखेंगे और उस प्रॉब्लम का सॉल्व जो आप चाहते हैं वो भी आप देंगे। और अंत में आप अपना परिचय दे देंगे। अब यहाँ पर देखिए, बैंक में मैनेजर के पास आपको आवेदन पत्र लिखना है, तो बैंक मैनेजर के पास पासबुक खो जाने के कारण नया पासबुक बनवाने के लिए आप लिख रहे हैं। तो आप देख रहे हैं सेखा सेवा में शाखा प्रबंधक, श्रीमान से शाखा प्रबंधक लिखते हैं तो वह भी ठीक है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर पूर्ण विराम दे देंगे। शाखा मुसरी घरारी समस्तीपुर, यहाँ पर कॉमा आप देंगे, यहाँ पर लिख रहे हैं शाखा मुसरी घरारी समस्तीपुर, यहाँ पर पूर्ण विराम आएगा। पासबुक खो जाने के कारण नया पासबुक निर्गत करने के संबंध में यहाँ पूर्ण विराम हो जाएगा। फिर महाशय, और इसी तरह आप देंगे कि हमारा पासबुक हो गया, इसलिए पैसे के लेन देन में असुविधा होती है, आप हमें नया पासबुक बना दें। और तब इसमें आपको बहुत परिचय देने की ज़रूरत नहीं है, नीचे केवल अपना नाम लिखेंगे और अकाउंट नंबर आप लिख देंगे। आपका विश्वासी, यहाँ पर आप नाम देख रहे हैं, और फिर आपको खाता संख्या आपको देना है, क्योंकि खाता में ही आपका पूरा बायोडाटा लिखा हुआ है, तुरंत पता चल जाएगा बैंक वाले को कि आपका नाम क्या है, पता क्या है, कि जितना सारा उसको चाहिए वो सब केवल खाता नंबर आपको देना है। इस तरह आप देख रहे हैं मासिक शुल्क माफ करने हैं तो प्रधानाचार्य के आप बस इसी तरह आप इसको पूरा करते चलेंगे। अब इसके बाद आप देख लीजिए, विद्यालय में शौचालय की साफ सफाई के लिए अपने प्रधानाचार्य के पास एक प्रार्थना पत्र लिखिए। इसी तरह से आपको लिखाएगा।
अब आप आइए विषयनिष्ठ संक्षेपण पर। आपने पहले पढ़ लिया है, पाँच नंबर का आपको आवेदन पत्र रहेगा और यह संक्षेपण भी कम नहीं है, चार नंबर का है। संक्षेपण चार नंबर का है और यह यदि आपने दो चार अभ्यास कर लिया तो फिर संक्षेपण में आपको चार में चार लाने से कोई रोक नहीं सकता है। यह सिर्फ अभ्यास की चीज़ है, थोड़ा सा अभ्यास कर लीजिए, यह सब हाथ आया नंबर है। यदि आपका नंबर कटता है तो सोच लीजिए कि असावधानी के कारण कटता है। संक्षेपण में क्या करना है? संक्षेपण में आपको ईमानदारी से जो अनुच्छेद दिया गया उसको पढ़ लेना है। पढ़ने के क्रम में ही आपके दिमाग में उसका शीर्षक सेट कर जाएगा। आप शीर्षक दिमाग में बैठा लीजिए। इसके बाद आप उसको फिर पढ़िए और पढ़कर उसके शब्दों को गिनिए। शब्द गिनने के बाद आप उसके शब्दों को लिख लीजिए कि कितने शब्द हैं, और तब आप एक तिहाई में, वन थर्ड में, यदि नब्बे शब्द हैं तो तीस शब्दों में आप लिखने का अभ्यास करेंगे। यदि तीस शब्दों में एक बार में नहीं हुआ तो दो बार में आप लिखिए, लेकिन ध्यान रहे कि दो बार जब आप लिखते हैं तो बहुत अधिक कॉपी को गंदा नहीं करना है, बहुत अधिक काट पीट नहीं करना है, सीधे जो आपने लिखा उसको घेर कर रफ लिख देना है और नीचे फेयर लिख कर और तब आप उसको पूरा करेंगे। इस तरह आप संक्षेपण लिखने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं, कभी भारत की सभ्यता और दर्शन पर विदेशी मुग्ध थे, वहीं आज भौतिक समृद्धि और ज्ञान के क्षेत्र में अपना महत्व खो चुका है। कभी जिसके आंगन में मानवता खेली, जिसने अपने संस्कार और ज्ञान से दुनिया को प्रकाशित किया, वही भारत आज अपने ही निरक्षर, भूखे, परमुखापेक्षी लोगों को समेटे है। हमने अपने पूर्वजों के गौरव को हास्यास्पद बनाकर नष्ट कर दिया है, उसका हम उपयोग नहीं कर पाए और आज हम अपने देश की उपेक्षा चुपचाप सह रहे हैं। इसको आपने पढ़ लिया। पढ़ने के बाद दो काम करना है जो आपको पहले बता दिया गया है। एक तो शब्दों की संख्या को गिन लेना है और दूसरा शीर्षक दिमाग में बैठा लेना है। अब जब आप लिखना शुरू करेंगे तो, तो सबसे पहला काम करना है शीर्षक लिखना। शीर्षक आप जैसे यहाँ पर देख रहे हैं, अतीत का खुशहाल भारत वर्तमान में बदहाल।
ये शीर्षक आपने दे दिया और तब आपने एक तिहाई में इसको लिख दिया। और तब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमने मूल अनुच्छेद में शब्द संख्या लिख दिया और संक्षेपण में कितने शब्द हैं उसको भी लिख दिया। यही है संक्षेपण। एकदम आसानी से चार में चार लाने वाला प्रश्न है ये। इसके लिए बहुत पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए सिर्फ अभ्यास की ज़रूरत है। तो आपने पहले को देखा, दूसरे को आप देख रहे हैं। अंग्रेजी पढ़ना खराब बात नहीं है, पर अंग्रेजी पढ़कर अंग्रेज हो जाना खराब है। अंग्रेजी पढ़कर अपने देश को, अपनी भाषा को, अपनी संस्कृति को भूल जाना खराब है। यह बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज के अधिकतर अंग्रेजी पढ़े लिखे सज्जन अपने देश के प्रत्येक व्यक्ति को हीन दृष्टि से देखते हैं, उनकी आलोचना करते हैं और उसे अपनाने में अपनी मानहानि समझते हैं। पर्व को ही लीजिए, यह पंडितों का को पंडितों का पोंगा है, वे कहते हैं पर्व बेकार है, फिजूल खर्ची के साधन है। आपने देख लिया कि इसमें जो आपको बताया गया है, अंग्रेजी पढ़े लिखे जो अभिमानी लोग हैं उसके चरित्र को दिखाया गया है। तुरंत आपने शीर्षक को देखा, शीर्षक के बाद शब्दों को गिना और तब फिर अनुच्छेद में लिखा। तो यहाँ पर आप देखिए, अंग्रेजी पढ़ना नहीं अंग्रेज हो जाना खराब है, ये आपको शीर्षक दिया गया। और तब फिर आप इसका देख रहे हैं, अंग्रेजी पढ़ना नहीं अंग्रेज हो जाना या इसे पढ़कर अपनी भाषा संस्कृति को भूलना खराब है। आज प्रायः अंग्रेजी पढ़ने वाले अपने देश की सभ्यता संस्कृति को नीचा समझते हैं। ये आपने कर दिया और आपने यहाँ पर संक्षेपण कर दिया, उद्धरण के शब्द को लिखा, फिर संक्षेपण के शब्दों को लिखा, इस तरह मिलाकर आपको लिखना है। तीसरा आप देख रहे हैं इसी तरह इसका भी शीर्षक आप देख रहे हैं, वाक्पटुता है। उत्तर में आप यहाँ पर देख रहे हैं, अपार जनसमूह को मोहने वाली और कीर्तिदायी वाक्पटुता व्यक्ति की शोभा होती है। व्यर्थ का बकवास करने वाला अपना भी और दूसरे का भी समय नष्ट करते रहते हैं। वाक कला में मरने के बाद भी अमर बना देने की शक्ति होती है। इस तरह आपको ये संक्षेपण में कहा गया। इसका मूल अनुच्छेद में शब्दों की संख्या आपने देख लिया, संक्षेपण में आपने कितने शब्दों को लिखा है, इस तरह आपने संक्षेपण को देखा। संक्षेपण में कैसे शब्दों को संक्षिप्त किया जाता है, कैसे शीर्षक लिखा जाता है, यानी संक्षेपण में कम से कम आप समझिए कि छोटा करके लिखिए। कुछ नहीं आता है, मान लेते हैं आपको कुछ नहीं आता है, एकदम निपट हो गए, एक कल्पना कीजिए। वैसे मेरी शुभकामना है कि आपको चार में चार ही मिले, लेकिन इन केस यदि कुछ नहीं आता है तब भी आप ये दिमाग बता बैठाइए कि संक्षेपण में छोटा करके, नहीं पूरा तो एक आध अंक भी जरूर मिल जाएगा आपको। ये छोटा करके लिख दीजिए, जितना है उसका एक तिहाई में लिख दीजिए और एक शीर्षक डाल दीजिए, आपको कुछ न कुछ अंक मिल जाएगा, शून्य कम से कम नहीं मिलेगा। तो इतना आप मेरी बात मान लीजिए। इस तरह आपने इस व्याख्यान को पूरा कर लिया। इसमें आपको बताया गया कि पत्र कैसे लिखना है, खासकर आवेदन पत्र, और संक्षेपण कैसे लिखना है, इसको आप अभ्यास करेंगे। मेरी समझ से यदि एक दो दिन भी आप लोगों ने देख लिया तो आपको इसमें असुविधा नहीं होगी। तो परीक्षा में अधिकतम अंक लाने की शुभकामना के साथ यह पाठ पूरा किया जाता है। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। अलविदा।